हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम binary operation की एक प्रॉपर्टी देखने वाले हैं, commutativity. देखो यहाँ मैंने डेफिनेशन लिखी है, थोड़ा पेशेंस रखो, समझ में आएगा सब कुछ, बस थोड़ा पेशेंस रखोगे तो एकदम क्लियर हो जाएगी चीज़ें। कोई भी binary operation, binary operation मैंने स्टार से डिनोट किया है, जनरली स्टार से करते हैं, आप कोई अलग सिंबल यूज़ किया तो भी चलता है, उसमें कोई इशू नहीं है। Is said to be commutative, कब commutative होता है? जब A star B is equal to B star A, किसके लिए? सारे एलिमेंट्स के लिए। किसके सारे एलिमेंट्स? जो हमें सेट दिया है, जिस सेट के ऊपर हमें देखना है उस सेट के लिए, उस सेट के सारे एलिमेंट्स के लिए। अब ना आपको थोड़ा ऐसा लगेगा कि क्या है ये, लाइक अजीब ही लगता है ना, ढंग से समझोगे। देखो मैं एक सेट लेता हूँ ए की जगह, मैंने लिया real number लिया, A is equal to real number दिया, एंड हमारा binary operation A star B लिया मैंने, ए इंटू बी, सीधा सिंपल ले लिया आपको समझाने के लिए। ए स्टार बी मैंने लिया ए इंटू बी, यानी जब जब मैं ए स्टार बी यूज करूंगा इसका मतलब है ए इंटू बी होगा। किसके लिए? इस सेट के लिए। सेट कौन सा है? Real number. Real number यानी जो आप डील करते हो डे टू डे लाइफ में सारे नंबर्स, इसमें कॉम्प्लेक्स नंबर नहीं है, कॉम्प्लेक्स के लिए भी होल्ड होता है, लेकिन अभी मैं बस real number की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब ये चेक करना है commutative है या नहीं, क्या मतलब है इसका एग्जैक्टली? इसका मतलब ऐसे, कोई भी दो एलिमेंट ले लो real number के, कोई भी दो उठाओ, मैंने टू एंड फाइव लिए, तो टू स्टार फाइव करो, कितना आता है? टेन करो, ये हो गया पहला हिस्सा। अब दूसरा हिस्सा क्या है? बी स्टार ए करो, यानी फाइव स्टार टू करो, फाइव स्टार टू यानी क्या? फाइव इंटू टू कितना आता है? टेन। ये एंड ए बराबर है क्या? है। इसका मतलब two star five is equal to five star two, ये बराबर है, तो ये commutative हो गया। अब देखो ये बस टू एंड फाइव के लिए हुआ, ऐसे सारे एलिमेंट्स के लिए होगा क्या? आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा, ऑब्वियसली होगा ही ना। नॉर्मल multiplication हम करते हैं, टू इंटू थ्री करो, थ्री इंटू टू करो, माइनस वन इंटू वन करो, वन इंटू माइनस वन करो, कुछ भी करो सेम ही रहती है। तो यदि ऐसा होता है, कैसे? A star B is equal to B star A, इसका ही मतलब पर्टिकुलरली इस binary operation के रिलेटेड क्या बोल रहा है? A into B is equal to B into A into, sorry, यदि सारे नंबर के लिए हो रहा है, किसके सारे नंबर? इस आर के सारे नंबर के लिए हो रहा है, तो इसको हम commutative बोलते हैं, इसको हम commutative बोलते हैं। बहुत सिंपल है, मुश्किल नहीं है, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा, हमारा ये set with given binary operation is commutative.
ठीक है, commutative हो गया, या हम बोल सकते हैं हमारा binary operation commutative है इस सेट के ऊपर। ठीक है, दूसरा एग्जाम्पल देखो और अच्छे से दिमाग में आएगा। अब मैंने ए की जगह लिया जेड, जेड यानी set of integer. Set of integer कैसे दिखते हैं? One plus minus one plus minus two plus minus three and so on. Obviously zero भी है इसमें, जीरो लास्ट को लिखता हूँ। तो ये सारे नंबर, इसमें one by two, one by three ऐसे नंबर नहीं है, बस इंटीजर्स है। अब मैं यदि binary operation ऐसे डिफाइन करता हूँ, A star B is equal to A plus B, तो क्या ये commutative है? सोचो थोड़ा। देखो ए प्लस बी किया आपने, कोई भी दो नंबर ले लो। <clears throat> देखो मैंने अभी लिया टू एंड माइनस थ्री लिया, करके देखो ये क्या आएगा, two plus minus three is equal to कितना आएगा, माइनस वन। उल्टा करो, माइनस थ्री एंड टू ले लो तो कितना आएगा, माइनस थ्री प्लस टू क्या आएगा ये, माइनस वन, सेम आता है। अब ये दो के लिए होता है ना इसे, ये दो नंबर्स के लिए, सबके लिए होगा क्या? थोड़ा दिमाग लगा के सोचो, मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत है, होगा ही, ये हमेशा होगा। तो ये क्या है हमारा, सो हम क्या बोल सकते हैं, A star B is equal to B star A, ये सब सही है सबके लिए। किसके सब, कौन सब, फॉर ऑल, ये सिंबल है, A comma B belongs to Z, सबके लिए सच है। अब देखो इंटरेस्टिंग बात यह है, यदि मैंने बस इतना कर दिया, अभी binary operation चेंज किया, A star B is equal to A minus B कर दिया मैंने, अब क्या होगा? अब देखो मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको इंटरेस्टिंग, ये ऊपर वाला एग्जांपल लेना है तो वो भी हम देख सकते हैं। देखो टू स्टार माइनस थ्री, अब binary operation यहाँ प्लस था, यहाँ माइनस हो रहा है, तो यहाँ कितना आएगा, टू माइनस माइनस थ्री कितना हो रहा है, फाइव, फाइव हो रहा है। अब उल्टा करके देखते हैं, यानी बी स्टार ए करो तो बी स्टार ए क्या आएगा, minus three minus two, right ना। बी की जगह अभी बी पहला है तो पहला ये आ गया माइनस थ्री, ये दूसरा है तो ये आ गया, और माइनस साइन एज it is, ये कितना आ गया माइनस फाइव, बराबर है क्या, नहीं है। तो A star B is not equal to B star A for all A comma B belongs to Z. तो ये commutative नहीं है binary operation ये वाला, लेकिन ये वाला है, आपके दिमाग में आया होगा, दिमाग में जा रहा होगा, सिंपल है, बहुत सिंपल है। तीसरा एक एग्जाम्पल लेते हैं क्लियर करने के लिए। देखो मैंने ले लिया आर सेट ले लिया एंड binary operation डिफाइन किया ए बी बाई टू। सोचो थोड़ा, बहुत सिंपल है, कुछ लिखता नहीं मैं। अब दो एलिमेंट ले लो real number के, मल्टीप्लाई करो, दो से डिवाइड किए, पहला उल्टा लिया दूसरा लिया, कैसे भी करके मल्टीप्लाई किया, सेम ही आएगा। तो ए स्टार बी ये हमेशा बराबर होगा बी स्टार ए के for all A comma B belongs to A, तो आर। तो इसका मतलब है ये binary operation commutative है हमारे इस सेट के ऊपर, ठीक है, सिंपल है। अब और एक एग्जांपल लेता हूं मैं, आर के ऊपर A star B is equal to A plus B plus two. Logic लगाओ सीधा, क्या होगा? हमेशा होगा। addition कर रहे हो ना आप, addition, addition है, ए प्लस बी कर रहे हो और उसमें दो ऐड हो जाएगा, तो ये क्या होगा? ये भी हमेशा commutative होगा। अब I think समझ में आया होगा आपको, मैं ऐसे एज्यूम कर रहा हूँ। अब मैं ना थोड़ा इंटरेस्टिंग लेता हूँ, आर ही लेता हूँ set, and A star B करता हूँ मैं A to the power B. अब बोलो, अब थोड़ा सोचो, देखो मैं एलिमेंट लेता हूँ टू एंड थ्री, तो टू स्टार थ्री आएगा, two to the power three, three star two आएगा, थ्री टू द पावर टू, ये आता है एट, ये आता है नाइन, बराबर है नहीं है, नॉट commutative. ये binary operation commutative नहीं है हमारे इस सेट के ऊपर, ठीक है, सिंपल है। लास्ट एग्जांपल लेते हैं अभी, I think आपके दिमाग में गया होगा तो ज़्यादा कुछ करेंगे नहीं इसमें हम, ठीक है। A star B is equal to minimum of A and B plus two किया मैंने, सेट लिया आर, करके देखो, थोड़ा लॉजिक लगाया तो भी हो जाएगा। देखो ना, ये नहीं है, आपको समझ में आएगा। टू एंड थ्री ले लो, चलो टू एंड थ्री ले लो, तो ए स्टार बी कैलकुलेट किया आपने, क्या आएगा? मिनिमम ऑफ, मिनिमम म्हणजे मिनिमम इसका मतलब ए है और ए इसमें से minimum, two and three plus two यानी फाइव, इसका मिनिमम कितना है? टू। अब बी स्टार ए किया आपने, क्या आएगा? Minimum of three and two plus two four, तो ये आएगा थ्री मिनिमम, बराबर है नहीं है, not commutative, not commutative. So this is very important property जो आपके दिमाग में आनी चाहिए। अब ना हम आगे चलते थोड़ा एक सेम आपको मैं चीज़ बताना चाहूँगा associativity के बारे में, अ, क्योंकि दोनों रिलेटेड है थोड़ा थोड़ा, तो समझ में भी तुरंत आ जाएगा। अब मैं ज़्यादा कुछ लिखूंगा नहीं। associativity, associativity देखो, a binary operation star is said to be associative on a set A if, कब? जब A star B star C is equal to A star B star C, किसके लिए? For all A comma B comma C belongs to हमारे सेट में।
सेम है, यदि binary operation ऑपरेट करना आ गया आपको, बाकी कुछ नहीं। ये क्या बोल रहा है, पहले आप ब्रैकेट में बी एंड सी ले लो, या उल्टा किया तो भी चलेगा, एंड फिर ये ऑपरेट करो। पहले इन दोनों का ऑपरेशन करो, बाद में ये एंड इसका करो। उसके बाद क्या बोल रहा है, ये पहले दोनों का करो और बाद में सी के बाद करो, सी के साथ करो। इक्वल है तो associative है, नहीं है तो associative नहीं है। सिंपल एक एग्जाम्पल देता हूँ जो associative है और एक ऐसा एग्जाम्पल देता हूँ जो associative नहीं है। ठीक है, ज़्यादा कुछ करने के लिए कुछ है नहीं इसमें। देखो मैं एक सेट लिया, ए की जगह नेचुरल नंबर, एंड मैंने ए स्टार बी डिफाइन किया है A plus B plus two, जो आबो एग्जाम्पल था हमारा। अब देखो ना मैं क्या करता हूँ, कोई भी तीन एलिमेंट ले लो, for any A comma B comma C belongs to natural number. ठीक है, A star B star C calculate करते हैं। क्या है ये A star B star C, यानी बी स्टार सी पहले करो। बी स्टार सी की डेफिनेशन ये है, ये क्या है, A star B plus C plus two. अब पहला एलिमेंट देखो, पहला एलिमेंट ये हो गया, दूसरा एलिमेंट ये हो गया। अब ये कैसे बिहेव करेगा, यह अभी दिखेगा A plus B plus C plus two plus two definition. तो ये कितना आएगा, ये आएगा A plus B plus C plus four. ठीक है, अब उल्टा करो, A star B star C करो। अब क्या आएगा, पहले इन दोनों को ऑपरेट करो ए स्टार बी को, तो ये आएगा A plus B plus two star C. अब ये हो गया ए, ए हो गया बी, तो ये कितना आएगा A plus B plus two plus C plus two. ये आगे ना आ गया A plus B plus C plus four, दोनों बराबर है, इसका मतलब गिवन binary operation associative है इस सेट के ऊपर। बात खत्म। ये हो गया होने वाला। अब नहीं होने वाला मैं एक एग्जांपल बताता हूँ आपको। सिंपल सोचेंगे क्या, देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, अभी इंटीजर ले लो एक ही जगह एंड binary operation ले लो माइनस ए माइनस बी। ये बहुत सारे examples हैं, आप A to the power B भी किया तो भी वो नहीं होगा, मिनिमम वाला करके, मिनिमम वाला जो ऊपर वाला किया वो भी नहीं होगा। एक एग्जाम्पल मैं समझाने के लिए बताता हूँ आपको। देखो ये सेट हमारा जेड है, जेड यानी क्या, zero plus minus one plus minus two, ये सारे नंबर्स आगे जाएंगे। अब ना कोई भी तीन नंबर देखो, अभी जनरली क्या है ना, ये आपको ना थोड़ा सोचना पड़ेगा। देखो प्रॉब्लम क्या है, प्रूव करने के लिए तो आप सीधा ही ऐसे दिखा देते, नहीं प्रूव करने के लिए ऐसा कुछ मिलता नहीं ना, तो काउंटर एग्जाम्पल देना पड़ता है। काउंटर एग्जाम्पल देने का मतलब होता है ऐसा एग्जाम्पल दे दो जो इसको होल्ड नहीं करेगा, किसको, इसको, बात खत्म, इतना ही करना होता है। तो मैं इसे नंबर लेता हूँ जो हमारी प्रॉपर्टी वायोलेट करेंगे। सिंपल कोई भी ले लो, टू ले लो, एक बी लिया, एक ए लिया आपने टू, बी लिया माइनस थ्री, सी लिया माइनस कुछ सेवन, वैसे माइनस सेवन बहुत बड़ा हो जाएगा, माइनस फोर करता हूँ, कैलकुलेशन भी आसान होनी चाहिए ना। तो A star B star C कैसे दिखेगा, देखो बी स्टार सी यानी क्या है, ये क्या है, इधर नंबर डालो टू स्टार बी की जगह माइनस थ्री, सी की जगह माइनस सेवन, ठीक है। अब ये टू स्टार ये क्या है, minus three minus minus seven, गड़बड़ नहीं करना है, ये स्टार को रिप्लेस करना है माइनस से, बाकी कुछ करने का नहीं। अब ये two star seven minus minus plus हो जाएगा तो ये आएगा फोर, क्लियर है शायद, minus minus plus seven minus three four, तो ये आएगा टू माइनस फोर ही माइनस टू। अब उल्टा करके देखते हैं, उल्टा यानी A star B star C किया, ए की जगह two star minus three star minus seven, तो टू स्टार माइनस थ्री क्या है, टू स्टार माइनस थ्री यानी two minus minus three, right, और स्टार बाद में करते जो कुछ भी है, तो ये आएगा फाइव माइनस माइनस प्लस ना, और ये स्टार माइनस सेवन। अब ये कितना आएगा, फाइव स्टार की जगह माइनस और ये minus seven minus minus plus twelve आ जाएगा, तो बराबर नहीं आ रहे, तो नॉट associative. तो ऐसे आप बहुत सारे examples है, A to the power B ले लो real number के ऊपर, minimum of A comma B plus two ले लो, अ, तो ऐसे बहुत सारे नंबर आप ले सकते हो। Examples आपको गूगल पे भी मिल जाएंगे, बस कंसेप्ट दिमाग के अंदर जानी चाहिए जो निकल ना पाए किसी से भी। So thank you so much for watching this video, और नेक्स्ट वीडियो में हम, अ, थोड़ा आगे मूव हो जाएंगे सेमी ग्रुप के ऊपर, अ, तो बस इसको अच्छे से समझ लो आप।